यहाँ पे भी दोस्तों आप लोगों को सेम फॉलो करके आप लोग अलग पासवर्ड भी डाल सकते हो जो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ से सेपरेट हो, तो ये भी कर सकते हो। या फिर अगर आप लोग चाहते हो कि इसका पासवर्ड देखना तो आई बटन पर क्लिक करके करंट पासवर्ड देख सकते हो। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है उन लोगों के लिए जो एयरटेल एक्सट्रीम यूज करते हैं और वाईफाई का पासवर्ड चेंज नहीं कर पा रहे हैं या उन्हें पता नहीं है कि वाईफाई का पासवर्ड को कैसे चेंज करना है। मोबाइल से और लैपटॉप दोनों से ही आप लोगों को बतलाने वाला हूँ कि कैसे आप लोगों का वाईफाई का पासवर्ड को चेंज करना है और इसका मल्टीपल तरीका जो भी अवेलेबल है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। स्टेप्स दोस्तों काफ़ी ज़्यादा सिंपल होने वाला है। इस वीडियो को देखने के बाद आप एक बार में जो है अपना वाईफाई का पासवर्ड सेट कर सकते हो या करंट पासवर्ड अभी क्या है वाईफाई का वो भी पता कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पासवर्ड चेंज करने के लिए दोस्तों मैं आप लोगों को बतलाता हूँ, एयरटेल ऐप ओपन कर लेना है आप लोगों को। मोबाइल से दो तरीका है, वो दोनों ही तरीका मैं आप लोगों को दिखला रहा हूँ। मैंने सर्विसेज में आ जाना है और अपना ब्रॉडबैंड सेलेक्ट कर लेना है, स्क्रॉल डाउन कर लेना है यहाँ पे, और यहाँ पे आप लोगों को दोस्तों दिख जाएगा वाईफाई सेटिंग्स। वाईफाई सेटिंग्स पे क्लिक कर लेना है आप लोगों को और यहाँ से दोस्तों आप लोग वाईफाई का नाम और पासवर्ड चेंज कर सकते हो। और आप लोगों को ये ध्यान रखना है दोस्तों, जैसे ही यहाँ से अगर, अगर एयरटेल ऐप का यूज करते हुए आप लोग वाईफाई का नाम और पासवर्ड चेंज कर रहे हो तो दोनों ही दोस्तों वो कंबाइन हो जाएगा नेटवर्क। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ दोनों ही कंबाइन हो जाएगा। तो आप इस तरीक़ा से भी कर सकते हो, अगर कंबाइन करना है तो नाम और पासवर्ड जो भी चाहते हो वो सेट कर सकते हो और सेव कर देना है। कुछ ही सेकंड में वो जो है आप लोग का अप्लाई हो जाएगा। और मोबाइल से दूसरा तरीका है ये है, आप लोग को मैं दिखलाता हूँ। मोबाइल से दूसरा तरीका करने के लिए आप लोगों को दोस्तों करना क्या है कि अपना जो है एयरटेल एक्सट्रीम से मोबाइल को कनेक्ट कर देना है। अपना गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है, उसमें एक एड्रेस टाइप करना है, वो मैं आप लोगों को दिखलाता हूँ, one nine two dot one six eight dot one dot one. उसके बाद कुछ इस तरीके का आ जाएगा एरर टाइप का, तो आप लोगों को एडवांस पे क्लिक करना है और यहाँ पे दिखेगा proceed to one nine two dot one six eight dot one dot one unsafe, इस पर क्लिक कर देना है। देख सकते हैं कि जिक्सल का राउटर लगा हुआ है और उसका पेज जो है वो ओपन हो चुका है। यूजर नेम और पासवर्ड मांगा जा रहा है, उसके बगल में जो है लॉगिन है, तो यूजर नेम और पासवर्ड में आप लोगों को स्मॉल लेटर्स में एडमिन डाल देना है।
यहाँ पे राउटर का पेज जो है ओपन हो चुका है, ये लॉगिन हो चुका है। अब आप लोगों को दोस्तों करना क्या है, बहुत छोटा छोटा लिखा है, आप लोगों को ध्यान से फॉलो करना है प्रोसेस को। मैं जूम इन कर लेता हूँ, उसका नेटवर्क सेटिंग्स दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है आप लोग को और यहाँ पे दिख जाएगा wifi two point four gigahertz, wireless two point four gigahertz, wireless five gigahertz. दोनों का ही दोस्तों अलग अलग वाईफाई का पासवर्ड आप लोग सेट कर सकते हो या दोनों का एक भी रख सकते हो, दोनों में ही सेम प्रोसेस है। पहले करना क्या है, टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ में आ जाना है। जूम आउट कर लेता हूँ थोड़ा सा और यहाँ पे आप लोगों को दोस्तों दिख जाएगा enter eight two sixty three character pre shared key. इसमें आप लोग दोस्तों अपना नया पासवर्ड जो भी आप लोगों को डालना है वो डाल के और अप्लाई कर देना है, वो सेव हो जाएगा। अगर आप लोग करंट पासवर्ड देखना चाहते हो कि कौन सा पासवर्ड अभी सेट है तो उसके लिए आई बटन जो दिख रहा है इस पर अगर आप लोग क्लिक करोगे तो ये आप लोगों का वाईफाई का करंट पासवर्ड दिखला देगा। ऐसा ही सेम प्रोसेस फॉलो करके आप लोग को नेटवर्क पे आ जाना है, फाइव गीगाहर्ट्ज़ पे आ जाना है। यहाँ पे भी दोस्तों आप लोगों को सेम फॉलो करके आप लोग अलग पासवर्ड भी डाल सकते हो जो टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ से सेपरेट हो, तो ये भी कर सकते हो। या फिर अगर आप लोग चाहते हो कि इसका पासवर्ड देखना तो आई बटन पर क्लिक करके करंट पासवर्ड देख सकते हो। उसके बाद आप लोगों को अप्लाई कर देना है, वो सेव हो जाएगा। एक बार वाईफाई का नेटवर्क जो है वो रिस्टार्ट होगा और आप लोग का पासवर्ड चेंज हो जाएगा।
अभी मेरा डेस्कटॉप वाईफाई से कनेक्टेड है, आप लोगों को मैं दिखला देता हूँ। उसके बाद मैं कर क्या रहा हूँ कि अपना गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे इंटर यूआरएल में आप लोग को टाइप करना है one nine two dot one six eight dot one dot one. उसके बाद इंटर कर देना है। कुछ इस तरीके का वार्निंग देखने को आ जाएगा। आप लोग करना क्या है, एडवांस पे क्लिक करना है, proceed to one nine two dot one six eight dot one dot one unsafe, इस पर क्लिक कर देना है। उसका जिक्सल कंपनी का राउटर लगा हुआ है, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। लॉगिन पेज, यूजर नेम और पासवर्ड में दोनों में ही स्मॉल लेटर्स में एडमिन टाइप कर देना है। उसका जो है लॉगिन कर देना है। उससे पहले मैं आई बटन पे क्लिक करके पासवर्ड दिखला देता हूँ। देख सकते हैं कि पासवर्ड दोनों में ही एडमिन है। उसके बाद कुछ इस तरीके का पेज ओपन होके आ जाएगा जहाँ पे CPU usage, memory usage, total WiFi का राउटर का जितना भी डिटेल्स है सारा यहाँ पे शो कर देगा। आप लोगों को कुछ भी सेटिंग्स चेंजेज करने का ज़रूरी नहीं है, आप लोगों को बस नेटवर्क सेटिंग्स पे क्लिक करना है, वाईफाई टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ पे क्लिक कर देना है और यहाँ से टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का आप लोग पासवर्ड चेंज कर पाओगे। यहाँ पे नीचे में जो है यहाँ से आप लोग पासवर्ड चेंज कर सकते हो। वाईफाई का नाम चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से आप लोग नाम को भी चेंज कर सकते हो। तो अगर आप लोग वाईफाई का पासवर्ड चेंज ना करते हुए सिर्फ पासवर्ड देखना चाहते हो तो आई बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे वाईफाई का करंट पासवर्ड दिख जाएगा। और चेंज करना चाहते हो तो इसे हटा के नया पासवर्ड आप लोग डाल के अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करते के साथ ही वाईफाई नेटवर्क जो है वो रीस्टार्ट होगा, उसके बाद पासवर्ड चेंज हो जाएगा। सेम प्रोसेस आप लोग को फाइव गीगाहर्ट्ज़ में भी आके करना है। यहाँ भी आप लोग को प्री सेट की दिख रहा है, इसे जो आप लोग हटा के नया पासवर्ड डाल सकते हो। नाम चेंज करने के लिए सेम प्रोसेस को फॉलो करना है और आप लोग को करंट पासवर्ड देखने के लिए आई बटन पर क्लिक करना है और ये करंट पासवर्ड दिख जाएगा कि फाइव गीगाहर्ट्ज़ का करंट पासवर्ड क्या है। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ दोनों का ही पासवर्ड आप लोग अलग-अलग भी रख सकते हो। अगर दोनों को कंबाइन करना चाहते हो तो उसके लिए वाईफाई नेटवर्क SSID जो है, यहाँ पे वायरलेस नेटवर्क SSID, दोनों का ही नाम सिमिलर कर देना है, एकदम एग्जैक्ट सेम टू सेम, तो आप लोग का दोनों ही नेटवर्क कंबाइन हो जाएगा। उसके भी अलग से बेनिफिट्स हैं, जल्दी ही उस पर भी मैं वीडियो बनाने वाला हूँ।
अभी दोस्तों आप लोगों ने देखा काफ़ी ज़्यादा सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके आप लोग वाईफाई का पासवर्ड चेंज कर सकते हो। साथ ही साथ करंट पासवर्ड क्या लगा हुआ है वाईफाई में वो भी देख सकते हो और वाईफाई का नाम भी कैसे बदलना है ये भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। दोस्तों आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कर दें। अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछने हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर फ्यूचर में और भी वीडियोस देखना चाहते हैं इस तरीके के तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching Dharam CSC.